तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि Bharat AMCA mark two एयरक्राफ्टों के इंजनों के प्रोजेक्ट के अंतर्गत एक बहुत ही ताकतवर और फ्यूचरिस्टिक इंजनों को बनाना चाहता है, जो कि कम से कम 110 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट प्रोड्यूस कर सके और इसका संपूर्ण टेक्नोलॉजी और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट भारत के पास हो। और रिपोर्ट के मुताबिक इन इंजनों के डेवलपमेंट के लिए फ़िलहाल भारत के द्वारा फ्रांस के साथ बातचीत किया जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ ब्रिटेन के कंपनी रोल्स रॉयस के तरफ़ से भी भारत के सामने इंजनों के को डेवलपमेंट को लेकर हाल ही में ही एक बड़ा ऑफ़र रखा गया। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे ब्रिटेन और फ्रांस लगातार भारत के इस मेगा प्रोजेक्ट को हासिल करने को लेकर प्रयास चला रहा है तो उस दरमियान अब रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि अमेरिकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ़ से भी भारत के सामने AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों के इंजनों के को डेवलपमेंट को लेकर एक बड़ा ऑफ़र रख दिया गया। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक हाल ही में ही जनरल इलेक्ट्रिक को F414 इंजनों को लेकर एक बड़ा सफलता मिलने के बाद जनरल इलेक्ट्रिक अब भारत के फिफ्थ जनरेशन के AMCA एयरक्राफ्टों के इंजनों को भी को डेवलप करने के लिए तैयार हो चुका है। और दोस्तों, ये जो इंजनों का ऑफ़र है या इंजनों को बनाने को लेके जो प्रस्ताव है, इसके बारे में जनरल इलेक्ट्रिक एरोस्पेस के सीईओ एमी ग्वेदर के तरफ़ से जानकारी दिया गया है और उनका कहना है कि भारत के AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों के जरूरतों को देखते हुए कंपनी मतलब जनरल इलेक्ट्रिक के तरफ़ से एक क्लियर स्टेट इंजनों के डिज़ाइन और डेवलपमेंट को लेके बातों को रखा गया है और उनका यह भी कहना है कि असल में भारत के जो इंजनों के सेक्टर में आत्मनिर्भर होने का संकल्प है, खास करके हाईटेक और हाई थ्रस्ट वाले इंजनों के मामले में, उसे ही देखते हुए अमेरिकी कंपनी के तरफ़ से अपने प्रस्ताव को रखा गया और उनका यह भी कहना था कि इस प्रस्ताव के साथ भारत अपने एरोस्पेस सेक्टर को और मज़बूत भी कर सकेगा और आत्मनिर्भर भी हो सकेगा। अब दोस्तों, बाकी कंपनियों के द्वारा भारत के सामने रखे गए ऑफरों के मुकाबले में जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ़ से रखा गया ये ऑफ़र इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि जनरल इलेक्ट्रिक के ही F414 इंजनों को AMCA मार्क वन एयरक्राफ्टों के लिए चुना गया है। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि भारत के तेजस मार्क टू और twin engine deck base fighter aircraft जैसे महत्वपूर्ण एयरक्राफ्टों में भी इन्हीं इंजनों का इस्तेमाल किया जाएगा और ये जो F414 I N S six engine है, ये फ़िलहाल एक एग्रीमेंट के अंतर्गत भारत में ही प्रोड्यूस किया जाएगा। और AMCA मार्क वन एयरक्राफ्टों में इन इंजनों को इंटीग्रेट करने को लेकर भी अमेरिकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ़ से भारत को मदद किया जाएगा और कंपनी का ये भी कहना है कि इससे AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों के इंजनों के डेवलपमेंट का जो रास्ता है वो भी आसान होगा और अगर जनरल इलेक्ट्रिक नए इंजनों का डेवलपमेंट करता है तो F414 इंजनों के कारण AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों में इन नए इंजनों को इंटीग्रेट करना भी आसान और काफ़ी किफायती होगा। इवन दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि केवल मात्र AMCA मार्क वन एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों में ही F414 I N S six इंजनों को इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, बल्कि कम से कम पहले के दो बैच प्रोडक्शन वेरिएंटों में भी मतलब करीब करीब चालीस एयरक्राफ्टों में भी इन्हीं इंजनों का इस्तेमाल किया जाएगा और उसी के बाद ही AMCA Mark two एयरक्राफ्टों में नए हाई थ्रस्ट और नेक्स्ट जनरेशन के इंजनों का मतलब 110 से लेकर 120 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट प्रोड्यूस करने वाले इंजनों का इस्तेमाल होगा। और फ़िलहाल DRDO के शाखा गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टैब्लिशमेंट फ्रांस के सैफरॉन और ब्रिटेन के रोल्स रॉयस जैसे कंपनियों के साथ इन इंजनों के को डेवलपमेंट को लेकर चर्चा भी कर रहा है। अब दोस्तों, इस नए Engine के रूप में भारत असल में केवल मात्र एक सिक्स जनरेशन के टेक्नोलॉजी वाले Engine को ही नहीं चाहता है, बल्कि इंजनों के intellectual property right, transfer of technology, even export right भी चाहता है। और कुछ रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि फ्रांस और ब्रिटेन के कंपनी के तरफ़ से असल में भारत के इन शर्तों को मानने के लिए हामी भर दिया गया है और ब्रिटेन के तरफ़ से तो इवन ये भी कहा जा चुका है कि कोई एग्जिस्टिंग Engine का इस्तेमाल नहीं, बल्कि संपूर्ण रूप से एक नए Engine के डेवलपमेंट भारत के लिए ब्रिटेन करेगा। और फ्रांस के तरफ़ से तो इंजनों के डेवलपमेंट के साथ साथ इंजनों के टेस्टिंग इवन सर्टिफिकेशन को लेकर भी भारत को भरोसा दिया गया है। हालाँकि दोस्तों, एक समय तक अमेरिका भारत के ये 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों के को डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में जुड़ने को लेकर ही राज़ी नहीं था और साल 2019 में तो अमेरिका के तरफ़ से प्रस्ताव को ही ठुकरा दिया गया था, लेकिन अब अमेरिका केवल मात्र भारत के सामने झुका ही नहीं है, बल्कि बताया जा रहा है कि क्लियर स्टेट Engine को मतलब संपूर्ण नए Engine को बनाने को लेकर अमेरिका तैयार है। और दोस्तों, अगर अमेरिका के तरफ़ से भारत के सामने इंजनों को लेकर फिर से ऑफ़र रखा जा रहा है तो इसका सिंपल मतलब यह है कि अमेरिका भी काफ़ी हद तक भारत के शर्तों को मानने को लेकर तैयार है। पर दोस्तों, ऐसे इंजनों को डेवलप करना कोई आसान बात नहीं है और इसके लिए एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट के साथ साथ टेक्नोलॉजिकल पावर और क्लोज कोलाबोरेशन का ज़रूरत है। इवन दोस्तों एयर फ्रेम से शुरू करके Engine के मैन्युफैक्चरिंग इवन गवर्नमेंट एजेंसीज के बीच में भी कई तरीके के कोलाबोरेशन का आवश्यकता पड़ेगा, तभी जाके दोनों देश मिलकर एक हाईटेक Engine को बना सकेगा और उसे सही ढंग से एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल कर सकेगा। पर दोस्तों, यहाँ पे बात यह है कि भारत को अमेरिका के ऊपर कितना भरोसा करना चाहिए, क्योंकि अमेरिका एक ऐसा देश है जो मौका मिलने पे धोखा देने से पीछे नहीं हटेगा। और दोस्तों, अब तक अमेरिका के वजह से अमेरिका के दुश्मनों को जितना नुकसान नहीं पहुँचा है, उससे अधिक नुकसान तो अमेरिका के दोस्तों को ही पहुँचा है। और हाल ही में F414 डीलों के ऊपर हामी भरने के बाद जिस तरीके से अमेरिका के अंदर अलग अलग संस्थाओं के द्वारा इसके रिव्यू को लेकर बातों को उठाया गया, वो भी एक तरीके से दर्शाता है कि अमेरिका के ऊपर अगर भारत अधिक डिपेंडेंट हो जाएगा तो इससे अमेरिका आने वाले समय में भारत को ब्लैकमेल कर सकता है। हालाँकि दोस्तों, ये केवल मात्र अमेरिका का ऑफ़र है और भारत की तरफ़ से अब तक इसमें कोई हामी नहीं भरा गया है और भारत के सामने अब इस ऑफ़र के बाद टोटल तीन अलग अलग ऐसे ऑफ़र है जिसमें AMCA एयरक्राफ्टों के इंजनों को बनाया जा सकता है, जो कि भारत के लिए अच्छा बात है क्योंकि इससे नेगोशिएशन करना और आसान और भारत के पक्ष में होगा। अब एक तरफ़ दोस्तों, जहाँ पे इंजनों को लेकर भारत के सामने एक के बाद एक बड़ा ऑफ़र आ रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ भारत के जो I M R H helicopter का प्रोजेक्ट है मतलब इंडियन multirole हेलीकॉप्टर का प्रोजेक्ट है, उसे लेके भी हाल ही में एक बहुत बड़ा खबर आया है। और दोस्तों, ये खबर है कि Hindustan Aeronautics Limited अब इन हेलीकॉप्टरों को बनाने को लेकर अपना तैयारी संपूर्ण कर चुका है और जल्द ही इसे लेके सीसीएस मतलब कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के तरफ़ से भी अप्रूवल दे दिया जाएगा। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक Hindustan Aeronautics Limited जल्द से जल्द इन हेलीकॉप्टरों को डेवलप करना चाहता है ताकि पुराने सोवियत जमाने के जो एम आई सेवनटीन और एम आई एट जैसे हेलीकॉप्टर है, उसे इंडियन आर्म फोर्सेस के बेड़े से रिप्लेस किया जा सके और इसे देखते हुए सीसीएस मतलब कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के द्वारा आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर इन हेलीकॉप्टरों के डेवलपमेंट को लेकर अप्रूवल दे दिया जाएगा। और दोस्तों, इस अप्रूवल को लेकर डिसीजन असल में इसीलिए लिया गया है क्योंकि हाल ही में ही इन हेलीकॉप्टरों के प्राइमरी डिजाइन रिव्यू और Critical Design Review को भी संपूर्ण किया गया है। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि ये जो I M R H हेलीकॉप्टरों का प्रोजेक्ट है, ये असल में एक 12 से 13 टन के हेलीकॉप्टर को डेवलप करने का प्रोजेक्ट है, जिसके ऊपर Hindustan Aeronautics Limited काम कर रहा है। और दोस्तों, इन हेलीकॉप्टरों के लिए एक नए Engine भी चाहिए और रिपोर्ट के मुताबिक इन इंजनों के लिए भी Hindustan Aeronautics Limited फ्रांस के कंपनी सैफरॉन हेलीकॉप्टर Engine के साथ काम कर रहा है ताकि हाई थ्रस्ट इंजनों को तैयार किया जा सके। अब दोस्तों I M R H जैसे हेलीकॉप्टरों के प्रोजेक्ट को संपूर्ण करने के लिए काफी अधिक फंडिंग का जरूरत है और रिपोर्ट के मुताबिक कम से कम Hindustan Aeronautics Limited को दस हजार crore रुपया का आवश्यकता है ताकि इन हेलीकॉप्टरों के प्रोटोटाइप और इन हेलीकॉप्टरों के प्रोडक्शन के काम को शुरू किया जा सके। ऊपर से दोस्तों, जो इंजनों को फ्रांस के सैफरॉन हेलीकॉप्टर Engine के साथ बनाया जा रहा है उसमें भी Hindustan Aeronautics Limited को ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी चाहिए ताकि बाद में इंजनों को लेकर डिपेंडेंट होना ना पड़े। इन हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल करके इंडियन आर्मी और Indian Air Force जहाँ पे अपने बेड़े से एम आई सेवनटीन जैसे हेलीकॉप्टरों को रिप्लेस करना चाहता है तो वहीं पे इन हेलीकॉप्टरों के बेस पे ही एक deck base multi role helicopter को भी तैयार किया जाना है जो कि Indian Navy के द्वारा इस्तेमाल किया जाएगा। और यहाँ पे आप लोगों को ये भी जानकारी के लिए बता दूं कि काफी बड़े मात्रा में Indian Air Force और इंडियन आर्मी के द्वारा एम आई एट और एम आई सेवनटीन का इस्तेमाल किया जा रहा है और इन सभी हेलीकॉप्टरों को जहां पे रिप्लेस किया जाना है तो वहीं पे इस रिप्लेसमेंट के अंतर्गत इनिशियली कम से कम तीन सौ से चार सौ ऐसे हेलीकॉप्टर तो अवश्य परचेज किया जाएगा, जबकि बाद में ये संख्या और बढ़ सकता है और नेवी का जो प्रोक्योरमेंट है वो I M R H project से संपूर्ण रूप से अलग होगा। और दोस्तों, नेवी के डेक बेस्ड multirole हेलीकॉप्टर के प्रोजेक्ट को लेकर बताया जा रहा है कि इनिशियली कम से कम ऐसे पचास से सत्तर हेलीकॉप्टरों को तो अवश्य परचेस किया जाएगा, जबकि कुछ अन्य रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि ये संख्या इससे कई गुना अधिक हो सकता है क्योंकि नेवी का जो रिक्वायरमेंट है वो काफी बड़ा है और नेवी डेक बेस्ड multirole हेलीकॉप्टरों के बेस पे केवल मात्र यूटिलिटी हेलीकॉप्टरों को ही इस्तेमाल नहीं करना चाहता है, बल्कि इन हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल करके कई तरीके के और भी वेरिएंटों को बनाया जा सकता है, जिनमें multi role helicopter, anti submarine warfare, surveillance, search and rescue, even AWACS जैसे हेलीकॉप्टर भी होगा। फिलहाल दोस्तों I M R H हेलीकॉप्टरों के प्रोजेक्ट को लेकर अब तक जो खबर आया है उसके मुताबिक इन हेलीकॉप्टरों के फर्स्ट फ्लाइट को साल दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक प्लान किया गया है, जबकि साल दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक इन हेलीकॉप्टरों को इंट्रोड्यूस करने की तैयारी के तहत आगे बढ़ाया जा रहा है। और रिपोर्ट के मुताबिक ये जो हेलीकॉप्टर है करीबन दो क्रू मेंबर से ऑपरेट होगा और इसका कैपेसिटी चौबीस से लेकर छत्तीस ट्रूप्स का होगा और इसके पेलोड क्षमता करीब करीब चार हज़ार पाँच सौ किलोग्राम तक होगा। हेलीकॉप्टर के आकार को लेकर बताया जा रहा है कि कम से कम इसका लंबाई पच्चीस पॉइंट एक छह मीटर मतलब बयासी फीट सात इंच होगा और इसका हाइट छह पॉइंट दो दो मीटर मतलब बीस फीट पाँच इंच होगा। हेलीकॉप्टर का maximum take off weight बारह टन से लेकर तेरह टन तक होगा और इसमें जो इंजनों का इस्तेमाल किया जाएगा वो कम से कम दो हज़ार किलोवाट या फिर कहे तो दो हज़ार आठ सौ एस एच पी क्षमता का होगा।
इसमें जो मेन रोटेटर होगा उसका भी डायमीटर करीबन 21.2 मीटर मतलब 69 फीट 7 इंच के आसपास होगा और इन सभी चीजों के सहारे ये हेलीकॉप्टर मैक्सिमम 300 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार में उड़ान भर सकेगा, जबकि इसका क्रूजर स्पीड करीबन 260 किलोमीटर पर आवर तक होगा। हेलीकॉप्टर का रेंज करीब करीब 800 किलोमीटर तक होगा और इसके सर्विस सीलिंग 6700 मीटर मतलब 22,000 फीट के आसपास होगा। और दोस्तों अगर ऐसा होता है तो मीडियम वेट कैटेगरी में यह सबसे अधिक ऊंचाई में जाने का क्षमता वाला हेलीकॉप्टर होगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत की तरफ से जेट इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर जिस तरीके से काम किया जा रहा है, इसमें जो अमेरिका का ऑफर है क्या भारत को इसे स्वीकार करना चाहिए या अमेरिका इस ऑफर के बाद भारत को धोखा दे सकता है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।